बॉली बुड में कई अभिनेत्रियां ऐसी मौजूद हैं जिन्होंने कॉस्मेटिक सरजरी का सहारा लेकर खुद को खुबसूरत और आकर्शक बनाया है आज मेडिकल और कॉस्मेटिक इंडस्ट्री ने इतना विकास कर लिया है कि चेहरे की सरजरी से लेकर रंग बदलने तक अब अभिनेत्रियां कुछ भी करवा सकती हैं आपने बॉलीबूर्ट के कई ऐसी अभिनेत्रियों के बारे में पढ़ा होगा या फिर देखा होगा जिन्होंने प्लास्टिक सरजरी करवाई है गोरा और सुन्दर दिखना हर किसी के ख्वाईस होती है कभी कभी सावना रंग होने पर लोगों का आत्मबिश्वास कम हो जाता है वैसे तो गोरे रंग के लिए कई ट्रेटमेंट मौजूद हैं लेकिन ये ट्रेटमेंट इतने महंगे होते हैं कि इसका फायदा हर कोई नहीं उठा पाता है Medical Term में इस ट्रेटमेंट को Skin Lighting Treatment कहते हैं बॉलीबुड की कई मशहूर अभिनेत्रियों ने अपनी त्वचा का रंग निखारने के लिए इस ट्रेटमेंट का सहारा लिया है। आज के इस खबर में हम आपको ऐसे ही कुछ अभिनेत्रियों के बारे में बताएंगे। तो चलिए जानते हैं कि इस लिष्ट में कौन-कौन सी अभिनेत्रियों शामिल हैं। पहला काजोल काजोल भारतिय फिल्म सिनेमा की जानी मानी आदाकारा है। काजोल का नाम इंडस्ट्री की बेहतरीन एक्ट्रेसेज में सुमार होता है। उनके खाते में एक से बढ़कर एक सुपर हिट फिल्मे हैं। आप काजोल को उनकी पहले के फिल्मों में देखेंगे। तो उनका रंग बहुती सावला हुआ करता था। लेकिन आज वो दूद की तरह सफे दिखाई देती हैं। दोसरा श्री देवी दिवंगत अभिनेतरी श्री देवी बॉली बुट की पहली लेडी सूपरिश्टार थी। श्री देवी एक बहतरीन आदाकारा होने के साथ सा एक बहतरीन डांसर भी थी। कई फिल्मों में अपनी आदाकारी का लोहा मनवाने वाली श्रीदेवी डांस में भी निपूर थी, और कहा जाता है कि सुन्दर और आकरशक दिखने के लिए श्रीदेवी ने कई सरजरी करवाई थी, पहले के फिल्मों में वो बहुत ही साउली दिखा करती थी, लेकिन बाद 5 साल की उम्र में भी रेखा किसी भी 27 को मत दे सकती है रेखा एक ऐसी अभि नेत्री हैं जो गुजर्टे समय के शाथ और भी हसीन होती हरी है लेकिन अगर आप रेखा को उनकी पहले की फिल्मों में देखेंगे तो उन्हें पाचान भी नहीं पाएंगे पहले रेखा का रंग बहुत ही ज्यादा सावना था लेकिन बाद में सरजरी की मदद से वो गोरी हो गई थी हेमा मालिनी अपने समय की सबसे खुपसूरत अभिनेत्री हुआ करती थी उस दोर में हेमा मालिनी के खुपसूरती पर लाखों लोग भीदा हुआ करते थी आज भी वो लाखों दिलों की धरकन हैं रीम गर्ल के नाम से मशहूर हेमा मालिनी के दुनिया भर में लाखों चाहने वाले हैं लेकिन आपकी जानकारी के लिए हम बता दें कि हेमा मालिनी का भी रंग पाले सावला हुआ करता था लेकिन इसकीन लाइट ट्रीटमेंट की मदद से उन्होंने एक गोरी त्वचा को हासिल की पाचवा शिल्पा शर्थी अपनी अदाओं से यूपी बिहार को पाचा को हासिल कर लिए आज वह बहुत या कर्शक दिखती हैं पहले की और अब की तस्वीरों में आप अंतर को साप देख सकते हैं नेक्स्ट नाइन न्यूज रूम से बिनित्राय की रिपोर्ट झाल